चार लुटेरों ने जेव्लर्स की दुकान में की लूटपाट, धारदार हथियार से किया वार, बाइक चोर गिरोह के तीन सदस्य हुए गिरफ्तार।
prahar times की न्यूज़ देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. लुटेरों ने जेव्लर्स की दुकान पर धारदार हथियार से धावा बोल दिया और दुकान में रखे सोने के गहने लेकर भागने लगे। हथियार से दुकान मालिक पर भी हमला कर दिया। घटना ठाणे के घोड़बंदर रोड स्थित आनंद नगर में राकेश ज्वेलर में चार लुटेरों ने घटना को अंजाम दिया और लूटपाट करते समय इन लुटेरों ने दुकान में तोड़फोड़ भी की और विरोध करने पर दुकान मालिक राकेश कुमार जैन पर भी हमला कर दिया, जिसमें वो बुरी तरह से घायल हो गए। मगर दुकानदार ने होशियारी से काम लिया और सायरन बजा दिया। स्थानीय लोगों ने चार बदमाशों में से दो को पकड़ लिया और दो गहने लेकर भागने में सफल हो गए। पकड़े गए आरोपियों के नाम हर्षद मेहश्राम और दिनेश पवार हैं। वहीं घायल राकेश कुमार जैन को इलाज के लिए भर्ती किया गया है, जहां खतरे से बाहर हैं। वहीं दूसरी खबर भी ठाणे से है, जहां ऐसे गिरोह का पर्दाफाश हुआ है जो रॉयल एनफील्ड बुलेट की चोरी किया करते थे। Thane Police आयुक्तालय कोपरी पुलिस थाने के अंतर्गत अपराध शाखा के प्रमुख सहायक पुलिस निरीक्षक डीटी धोड़े अपनी टीम के साथ गश्त कर रहे थे। इसी दौरान जानकारी मिली कि कुछ बाइक चोर कोपरी स्थित श्री माँ स्कूल के पास आने वाले हैं और जाल बिछाकर बाइक चोरी करने आए चोरों को पकड़ लिया गया। गिरोह के पकड़े गए तीन चोरों के नाम है प्रतीक प्रमोद बाईस साल, ये कल्याण का रहने वाला है, और नितिन सुनील बीस वर्ष, ये मुलुंड का रहने वाला है, और तीसरा आरोपी विशाल विजय छब्बीस वर्षीय, ये कल्याण का रहने वाला है। पुलिस ने इनके पास से दस लाख पैंसठ हजार कीमत की दस बुलेट जब्त किए हैं और तीनों आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है और जांच पड़ताल की जा रही है। जांच पड़ताल में और भी बाइक चोरी के खुलासे हो सकते हैं। तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए prahar times.